Hello friends, welcome back to my YouTube channel in learn together. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग और Adult health nursing के important question. मैंने और भी आप लोगों के साथ डिस्कस किए मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग या जिसे हम लोग Adult health nursing भी बोलते हैं। आप लोगों का जो हो गया वो Adult health nursing हो गया। पहले जो होता है उसे बोलते थे मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग, ठीक है। तो क्या था कि आ, क्या है, तो मैंने आप लोगों के लिए पहले भी प्रोवाइड कराए हैं और अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी के जो ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर थे वो भी मैंने प्रोवाइड कराए हैं। आप लोग मेरी प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं, सारे क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड कराए हैं एंड important question भी प्रोवाइड कराए हैं। सो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ फ्रेंड्स अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड फ्रेंड्स वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करते हैं मुझे मोटिवेट मोटिवेट मिलता है, तो और भी मुझे लगता है कि मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छे से अच्छे वीडियो लाऊं। और आप लोग कमेंट्स बॉक्स में कमेंट किया करिए कि आप लोगों को किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। सो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है डिफाइन फ्रैक्चर। तो फ्रैक्चर जो है ये, ये देखिए ये ना, ये पूरा एक क्वेश्चन है। कितना एक क्वेश्चन कितने नंबर का है? पंद्रह नंबर का। Define fracture and explain the complication of fracture. जब बॉडी में फ्रैक्चर हो रहा है तो क्या-क्या कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है write the post operative nursing. Fracture हो गया है तो उसके बाद क्या-क्या पोस्ट ऑपरेटिव केयर करनी होती है। अगर हॉस्पिटल में तो नर्स क्या-क्या केयर करेगी, अगर घर में है मतलब फ्रैक्चर के बाद घर में आ गया है पर्सन ठीक से तो क्या-क्या पोस्ट ऑपरेटिव नर्सिंग केयर होती है, या फिर कैसे भी केयर करना। तो पोस्ट मीन्स होता है कि बाद में कौन सी केयर की जाती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, ये भी एक क्वेश्चन है, ये कितने नंबर का है? पंद्रह नंबर का। मैंने ये दो लॉन्ग आंसर रखे हैं। तो इसमें पूछा गया डिफाइन अस्थमा, अस्थमा को डिफाइन करना है। राइट the pharma pharmacologic management, तो फार्माकोलॉजिक मैनेजमेंट क्या होगा अस्थमा का, वो लिखना है। Discuss the nursing care of the asthma patient, तो अस्थमा पेशेंट की नर्सिंग केयर कैसे कर सकते हैं ये लिखना है। तो एज ए हम लोग भी नर्स बनने वाले हैं आगे, आप लोग I hope आप लोग Bsc Nursing या जीएनएम कर रहे हो तो आप लोगों को अच्छे से पता होना चाहिए कोई भी डिजीज पढ़ना है तो उसमें नर्सिंग केयर क्या करनी होगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री है मेनिनजाइटिस। मेनिनजाइटिस, तो मेनिनजाइटिस आप लोग समझ रहे हो कि जो हमारी ब्रेन की कवरिंग है मेनिंजस, मेनिंजस से कवरिंग है, तो इसे जो उसे इन्फ्लामेशन हो जाना तो उसे हम लोग बोलते हैं मेनिनजाइटिस। तो इस पर शॉर्ट नोट लिखना है। एंड फ्रेंड्स अगर अभी तक आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा कि एम एच एम एस एन की कॉपी कैसे लिखे एग्जाम में, तो आप लोग जल्दी जल्दी वो वीडियो जाके देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैनिंजाइटिस आ गया तो आप लोगों को उस वीडियो के थ्रू ये समझ में आ जाएगा कि इस क्वेश्चन को कैसे लिखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर है कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन सीपीआर। क्या होता है सीपीआर आप सभी को पता होगा, कैसे देना होता है, किस एंगल पे देना होता है एंड कौन सी पोजीशन देनी होती है, सभी पता होनी चाहिए। नहीं पता तो जल्दी से जल्दी लर्न कर लीजिए। नेक्स्ट है aetiology and the nursing management of the acute renal failure. कोई भी पर्सन है तो उसे एक्यूट रीनल फेलियर हो रहा है तो क्या क्या कॉजेस होंगे and as a nursing student, as a nursing professor हम लोग उसे क्या क्या मैनेजमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है राइट अबाउट द इनफर्टिलिटी. तो इनफर्टिलिटी आप लोगों को पता होगा क्या होता है इनफर्टिलिटी। इसमें जो ये फीमेल प्रॉब्लम होती है, फीमेल भी हो सकता है मेल भी हो सकता है, तो दोनों में अलग अलग होती है, आप लोगों को पता होना चाहिए। अच्छे से डिटेल में पढ़िएगा, रिप्रोडक्टिव में मिलेगा मिलेगा इनफर्टिलिटी क्या है। नेक्स्ट है यूनिवर्सल प्रिकॉशन। तो यूनिवर्सल प्रिकॉशन क्या होते हैं, पीपीटी किट जो होती है एंड एक कैप होती है, मास्क होते हैं और क्या क्या यूनिवर्सल प्रिकॉशन कर सकते हैं, हैंड वॉशिंग करेंगे तो ये लिखनी है। नेक्स्ट है question number eight, role of the nursing during counselling. तो ये आप लोग देख सकते हैं role of the nurse nursing during, role of nurse during counselling. अगर कोई भी नर्स काउंसलिंग कर रही है किसी पेशेंट की तो क्या-क्या रोल होंगे, जैसे कि मीन्स उसे के आई पे फोकस करना है, आई टू आई कांटेक्ट बना के रखना है, देखना है पेशेंट का कैसा फेशियल एक्सप्रेशन है, फेशियल एक्सप्रेशन क्या दे रहा है और कहीं झूठ पकड़ा तो नहीं जा रहा है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग पेशेंट से काउंसलिंग ले रहे हैं और पता चल जाता है उसमें कि पेशेंट को क्या प्रॉब्लम है, किस वजह से ये इतना मतलब इतने प्रॉब्लम में है, तो उस टाइम क्या-क्या रोल होने चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन है physiology of pulmonary tuberculosis tuberculosis. तो pathophysiology of the pulmonary tuberculosis की लिखनी है, आप सभी को पता होनी चाहिए। मैंने आप लोगों को एक यही बताया था कि एग्जाम में कॉपी कैसे लिखे, तो उसमें रेस्पिरेटरी सिस्टम का ही लिया था एग्जाम्पल, तो आप जाकर वो वीडियो देखिएगा, बहुत ही हेल्पफुल होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन है वुंड हीलिंग प्रोसेस। तो वुंड हीलिंग प्रोसेस कैसा होता है आप लोगों को पता होना चाहिए, कैसे कैसे करके हील करता है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर जो टेन है वुंड हीलिंग प्रोसेस। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन है risk factor of the cardiac disorder. अगर कोई भी कार्डियक डिजीज हो रही तो उसके रिस्क फैक्टर क्या-क्या होते हैं। देखिए मैं आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट बात बताऊँ कि कॉजेस और रिस्क फैक्टर में बहुत ही अंतर होता है। कॉजेस मीन्स होता है कि मतलब उस जो डिजीज हो रही है उसका डायरेक्ट कांटेक्ट है उस डिजीज से। लेकिन रिस्क फैक्टर क्या होते हैं कि अगर, अगर मतलब ये कॉजेस नहीं है तो ये, ये चांस हो सकते हैं इस डिजीज के होने में। नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन ऑफ द एनीमिया. तो एनीमिया का क्लासिफिकेशन लिखना है।
एनीमिया आप लोगों को पता होगा, डिफिशियंसी ऑफ द ब्लड, मतलब ब्लड में आयरन की कमी हो जाना तो उसे एनीमिया बोलते हैं। नेक्स्ट है कॉम्प्लिकेशन ऑफ द टाइफाइड, अगर टाइफाइड फीवर हो रहा है तो उसमें कॉम्प्लिकेशन क्या देखने को मिलेंगी, ये लिखना है। लास्ट हमारा क्वेश्चन है rehabilitation of the patient with fracture femur, कि कैसे करके वो पेशेंट रिहेबिलिटेशन में होता है कि जो भी अपनी पोजीशन में पहले था तो उस पोजीशन में कैसे जाएगा, जैसे कि पुनर्विन्यास जिसे बोलते हैं कि अपनी पहले वाली अवस्था में कैसे जाएगा, कि उसे जो है ना धीमे धीमे करके सर्वाइव करना। तो पेशेंट फ्रैक्चर फीवर है, मैं फ्रैक्चर फीमर था तो कैसे करके रिहेबिलिटेट करेगा, तो ये लिखना है। आई होप फ्रेंड्स आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा वीडियो, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ नेक्स्ट टॉपिक के साथ।